ashutosh, आप ही से शुरू करता हूं। अभी तक हमारे चैनल पर ashutosh हमने आपका विश्लेषण नहीं सुना था आज के नतीजों पर। दिलचस्प होगा ये देखना ashutosh, पंद्रह साल बाद BJP की एमसीडी में हार को और Aam Aadmi Party की जीत को कैसे देख रहे हैं? ashutosh.
देखिए मानक, Aam Aadmi Party अगर नहीं जीतती तो मुझे हैरानी होती। मेरी लिहाज से Aam Aadmi Party का जीतना मेरे लिए कोई बड़ी खबर नहीं है। Aam Aadmi Party अगर हारती तो मेरे लिए बड़ी खबर होती। इसके कारण बहुत स्पष्ट है। कारण इस बात को लेकर यह कि जिस दिल्ली के अंदर Aam Aadmi Party विधानसभा के चुनाव में पहले सड़सठ सीट जीतती है, उसके बाद बासठ सीट जीतती है, 2015 और 2019, 2020 दोनों में Aam Aadmi Party 50 परसेंट से ज्यादा वोट लेकर आती है। वही Aam Aadmi Party जो है वो 2017 के एमसीडी के चुनाव में वो बुरी तरीके से हारती है और उसके बाद जब 2022 में वो एमसीडी का चुनाव लड़ती है तो 15 साल की एंटी इनकम्बेंसी झेल रही एमसीडी जो है, बीजेपी जो है, वहां पर वो उनको तगड़ा टक्कर देती है और दोनों के बीच में सिर्फ तीन प्रतिशत का गैप रहता है। और अगर आप देखिए तो भारतीय जनता पार्टी 2015 में वो 32 परसेंट वोट लेकर आती है, 2017 में वो 36 परसेंट वोट लेकर आती है, 2020 में असेंबली के चुनाव में 38 परसेंट वोट लेकर आती है और 2022 में वो उनतालीस परसेंट वोट लेकर आती है। तो बीजेपी कंसिस्टेंटली अपना वोट शेयर न केवल बढ़ा रही है बल्कि उसको कंसोलिडेट भी कर रही है। Aam Aadmi Party के वोट शेयर में, में जबरदस्त तरीके से फ्लक्चुएशन है। अगर आप लोकसभा का कंपेयर करेंगे तो बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगी। तो दो तीन चीजें बहुत स्पष्ट हैं। अगर आ, आ, दिल्ली आ, arvindkajriwal और Aam Aadmi Party का गढ़ है, जो वो मानती है गढ़, क्योंकि अन्ना आंदोलन का गढ़ ये रह चुका है, यहां से उसकी शुरुआत होती है, यहीं पर उसकी पूरी लीडरशिप आती है, वहां पर अगर वो उसका दिल्ली का मॉडल लोग उस तरीके से एक्सेप्ट नहीं करते हैं जिस तरीके से करना चाहिए, तो मुझे इसमें थोड़ी सी हैरानी होती है। हां, अगर 2022 के चुनाव में, एमसीडी के चुनाव में अगर Aam Aadmi Party 170, 180, 190 सीट लेकर आती, जैसा कि एग्जिट पोल प्रोजेक्ट कर रहे थे, तो फिर मुझे लगता है कि नहीं, ये Aam Aadmi Party की बड़ी जीत है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी 15 साल की एंटी इनकम्बेंसी, बहुत ही कमजोर लीडरशिप, दिल्ली के अंदर बीजेपी की लीडरशिप बहुत कमजोर लीडरशिप है, इनेप्ट लीडरशिप है। एमसीडी में बीजेपी ने कोई जबरदस्त काम नहीं किया है, भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं, बहुत ही लैकलस्टर रहा है। उसके बावजूद भी अगर वो 100 के ऊपर सीट लेकर आती है तो फिर Aam Aadmi Party को खुद सोचना चाहिए कि उसको अपनी इस जीत पर किस तरीके का जश्न मनाना चाहिए और क्यों जश्न मनाना चाहिए।
ठीक है, लेकिन ashutosh ये भी सच है ना और तथ्य है, कुछ तो आपने वोट प्रतिशत और सीटों के मामले में खुद गिनवा दिए। फैक्ट क्या है? फैक्ट यह है कि दिल्ली के असेंबली के चुनाव में तीन तीन चुनाव Aam Aadmi Party जीत चुकी है। एक पूरी तरह नहीं जीती थी, लेकिन दो तो क्लियर मेजोरिटी से जीती।
उसके बाद अब एमसीडी में भी वो सत्ता में काबिज हो रही है। सिर्फ लोकसभा का एक गढ़ बचता है, दिल्ली में तीन पावर सेंटर हैं, तीन लेयर्स हैं पावर के, उसमें से अगर दो में वो काबिज हो जाती है, उसके बावजूद आप ये कह रहे हैं कि अभी दिल्ली पूरी तरह से Aam Aadmi Party का गढ़ नहीं बना है, आप कह रहे हैं वो दावा करते हैं कि दिल्ली उनका गढ़ है।
नहीं, मैं मैं आप, आपने मेरी चीज को दूसरे तरीके से समझने की कोशिश की है। मैंने ये कहा है कि ये Aam Aadmi Party की का, का सबसे मजबूत किला है, और अगर सबसे मजबूत किले में वो अगर एमसीडी का चुनाव आ, उस तरीके से नहीं जीतती और बीजेपी 15 साल की एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद भी 39% वोट और 100 से ज्यादा सीट लेकर आती है, तो फिर आ, इस जीत को कैसे शानदार जीत माना जाए।
तो आप कैसे एनालाइज करेंगे ashutosh, आप इसे कैसे एनालाइज करेंगे फिर?
दूसरी बात, एक एक एक, एक मैं मैं ये कह रहा हूँ कि ये ये Aam Aadmi Party के लिए चिंता का विषय होना चाहिए। अभी पिछले दिनों सीएसडीएस का एक लोकनीति के साथ सर्वे आया जिसको इंडियन एक्सप्रेस ने छापा। उस सर्वे में बहुत स्पष्ट तौर पर यह कहा गया है कि भ्रष्टाचार के मामले में अब लोगों का विश्वास Aam Aadmi Party पर उतना नहीं रहा जितना 2015, 2016, 2017 के आसपास था। यानी बीजेपी ने जिस तरीके से भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए हैं, वो नैरेटिव अब Aam Aadmi Party के खिलाफ जा रहा है। मा, माफ करिएगा, विधानसभा एक, एक, एक विधानसभा के चुनाव में Aam Aadmi Party सिर्फ arvindkajriwal की वजह से जीत रही है।
ओके, मैं हाँ।
क्योंकि एमसीडी के अंदर arvindkajriwal, मालूम है कि arvindkajriwal वहाँ नहीं होंगे, वहाँ लीड नहीं करने वाले हैं। ये उनके लिए सबसे बड़ी चिंता। आप लोकसभा का चुनाव उठा के देख लीजिए, 2014 में Aam Aadmi Party एक भी सीट नहीं जीती, 2019 में Aam Aadmi Party एक भी सीट नहीं जीती है। तो जो आपका सबसे बड़ा गढ़ है, जहाँ विधानसभा के चुनाव 50% से ज्यादा वोट लेकर आते हैं, वहाँ अगर आप एक भी लोकसभा की सीट नहीं जीत पा रहे हैं तो फिर कैसे आपका ये गढ़ हो सकता है?
ashutosh, क्या वजह है, आपको क्या समझ में आ रहा है आखिर ऐसा हुआ क्यों कि 15 साल की एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद बीजेपी 104 सीट जीत पा रही है 250 में से, और ये Aam Aadmi Party का बहुमत 125 से सिर्फ 9 सीटें ज्यादा, यही आ रहा है?
दो तीन बड़े कारण है। पहला, पहले, पहला कारण तो यह है कि अभी भी दिल्ली के अंदर Aam Aadmi Party का संगठन जितना मजबूत होना चाहिए उतना, उतना मजबूत नहीं है। अभी भी जो संगठन है वो विधायकों के इर्द गिर्द बना हुआ है, वो ब्लॉक लेवल पे, मंडल लेवल पे, बूथ लेवल पे जिस तरीके का बीजेपी का संगठन उस तरीके से नहीं, और बीजेपी जैसी पार्टी से को टक्कर देने के लिए आपको उसी तरीके का संगठन खड़ा करना पड़ेगा। दूसरी बात, जो, जो, जो लीडरशिप है, जो अदर देन अरविंद, arvindkajriwal, एमसीडी के, एमसीडी के लेवल पे Aam Aadmi Party के पास ऐसे करिश्माई लीडर नहीं है, कम से कम दो चार होते जो कम, जिसके बल पे जो, जो बीजेपी के भी कमजोरी है, मानता हूँ मैं इस बात को, लेकिन बीजेपी के पास संगठन बहुत मजबूत है, रिसोर्सेज बहुत मजबूत है। और तीसरी बात यह है कि कहीं ना कहीं जो भारतीय जनता पार्टी ने जो भ्रष्टाचार विरोधी, जो भ्रष्टाचार का जो नैरेटिव खड़ा करने की कोशिश की पिछले दिनों, वो अब Aam Aadmi Party की छवि को कहीं ना कहीं उस पर डेंट लगाता हुआ दिखाई पड़ता है और ये बहुत साफ है। आ, ये इसीलिए मैंने कहा कि ये Aam Aadmi Party के लिए चिंता का विषय होना चाहिए। आप अपने गढ़ में दूसरे अटेम्प्ट में आप एमसीडी का चुनाव जीत रहे हैं, वो भी मार्जिन से नहीं जीत रहे हैं, आप बेयरली मैनेज कर रहे हैं मेजॉरिटी, बेयरली मैनेज कर रहे हैं मेजॉरिटी। याद करिएगा 2017 में भारतीय जनता पार्टी को एक सौ इक्यासी सीट मिली थी और उस वक्त BJP को सिर्फ Aam Aadmi Party को उनचास सीट मिली थी। और इस बार जो आप जीते हैं वो इसलिए जीते हैं क्योंकि कांग्रेस पार्टी डेसिमेट हो गई है। कांग्रेस पार्टी 2017 में 22% वोट लेकर आई थी, उसके 31 काउंसिलर थे। आज कांग्रेस पार्टी का 11% वोट है और नौ, नौ सीटें उसको मिली हैं। तो अगर, अगर कांग्रेस जरा सी भी मजबूती के साथ चुनाव लड़ती तो ये चुनाव Aam Aadmi Party हार भी सकती थी।